दादी नानी द्वारा बताए गए किचन के टिप्स और tricks. सबसे पहले आलू को काट कर पानी में रखें और उसमें एक चम्मच नमक डाल दे, इससे आलू काले नहीं होंगे। नेक्स्ट है, किचन में चींटियाँ दिखाई दे तो चींटियों वाली जगह पर थोड़ा सा आटा छिड़क दे, इससे चींटियाँ चली जाएगी। नेक्स्ट है, सब्जियों में मिर्च अधिक हो जाए या सब्जी तीखी हो जाए तो इसमें थोड़ी सी चीनी डाल दे, इससे सब्जी का तीखापन चला जाएगा। नेक्स्ट है, खसखस को मिक्सी में पीस रहे हैं तो इसे 10 से 15 मिनट तक गर्म पानी में भिगो कर रखें। नेक्स्ट है, यदि आप मांस को थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में रखते हैं तो कंप्रेसर के लिए वेपर पतले स्लाइस को काटना आसान हो जाएगा। नेक्स्ट है, नूडल्स या किसी पतले पास्ता की प्रत्येक स्ट्रिंग को अलग अलग करने के लिए उबालने और पानी निकालने के तुरंत बाद इसे ठंडे पानी में डालें। नेक्स्ट है, पनीर या केक जैसी नरम चीज़ को काटने के लिए खुशबू वाले फ्लॉक्स का उपयोग करें। नेक्स्ट है, एक कप दाल बनाने के लिए दाल के प्रकार के आधार पर कम से कम दो से तीन कप पानी डालें। नेक्स्ट है, मिर्च काटने के काटने से पहले अपने हाथों को वनस्पति तेल से रगड़े, इससे जलन नहीं होगी। नेक्स्ट है, आलू पकाने के बाद उन्हें छील ले और कुछ देर के लिए ठंडे पानी में भिगो दे, खाल एकदम उतर जाती है। नेक्स्ट है, वाइन को चिल्ड और अनडिल्यूटेड रखने के लिए उसमें फ्रोज़न अंगूर डालें। नेक्स्ट है, पिसे हुए मसालों को धीमी आंच पर भुनिए ताकि इसका रंग और स्वाद बरकरार रहे। नेक्स्ट है, ग्रेवी में थोड़ी सी सादी चीनी या कैरमलाइज चीनी मिलाने से यह स्वादिष्ट हो जाती है। नेक्स्ट है, पकोड़ा बनाते वक्त पकोड़े के बैटर में थोड़ा सा चावल आटा डालें, इससे पकोड़ा कुरकुरे बनेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट है, अगर सब्जी में नमक ज़्यादा हो गया हो तो एक बड़ा आलू छील कर उसके दो टुकड़े कर सब्जी में डाल दे, आलू अतिरिक्त नमक को सोख लेगा। नेक्स्ट है, इडली डोसे का मिक्स खट्टा हो गया हो तो इसमें नारियल का दूध मिला ले, खट्टापन निकल जाएगा। नेक्स्ट है, क्या आपको पता है सब्जियाँ सलाद आदि बहुत छोटे आकार में काटने से उनकी पौष्टिकता कम हो जाती है। नेक्स्ट है, आलू और प्याज को कभी भी एक ही टोकरी या बैग में न रखें, इससे आलू बहुत जल्दी सड़ने लगते हैं। नेक्स्ट है, हरी सब्जियां को सूखने से बचाने के लिए इन्हें गोले नरम तौली या कपड़े में लपेट कर रखें। नेक्स्ट है, आलू को काटने के बाद इसे तुरंत ठंडे पानी में भिगो कर रखें, इससे आलू काफ़ी समय तक काले नहीं होंगे। नेक्स्ट है, खाना बनाते समय हाथ जलने पर बारीक पिसा हुआ नमक लगाने से छाला नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है, लंबे सफ़र के लिए पूरियाँ बनानी हो तो आटे को पानी के बजाय दूध में गूंथ ले, कई दिनों तक खराब नहीं होगी। नेक्स्ट है, सब्जी बनाते वक्त टमाटर ना हो तो नींबू के रस में थोड़ी चीनी मिला दे तो बिल्कुल टमाटर जैसा स्वाद बन जाएगा। नेक्स्ट है, पानी में नींबू और गुलाब जल की कुछ बूंदें मिलाकर किचन स्लैब साफ करें, इससे स्लैब की सफाई हो जाएगी। नेक्स्ट है, किचन की टाइल्स पर किसी तरह के दाग धब्बे हैं तो दाग धब्बे को पहले सिरके से पोंछकर उसके बाद गर्म पानी में साबुन मिलाकर साफ करें। इस तरह से दादी और नानी के कुछ बताए हुए tips and tricks है। धन्यवाद।